अब इसका काम क्या होता है? ये हमारे शरीर में मेमोरी सिस्टम को पैदा करता है। मेमोरी मेमोरी यही कंट्रोल करता है। अगर जिसका सेरिब्रम खराब हो गया ना, उसकी मेमोरी अच्छी नहीं रहती है। अब आप किसी किसी को देखते होंगे कि वो भुला जाता है कोनो बतिया, किसी को देखेगा तो कहेगा आप कौन है, तो लोग इशारा करें रे तोरा बाबूजी हैं, तो ओहो पापा पापा, भुला जाता है कोनो बतिया। तो जिसका सेरिब्रम कमजोर रहेगा उसकी याददाश्त कमजोर रहेगी। स्टूडेंट लाइफ में सेरिब्रम का मजबूत होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये सेरिब्रम अगर मजबूत रहेगा तो जो पढ़े हैं वो हमेशा याद रहेगा। आप स्टूडेंट को छोड़िए ना, टीचर्स लोग का सेरिब्रम कमजोर रहता है, नोट्स देख के पढ़ाता है। हिंदुस्तान का वो बर्बाद करने में आधा योगदान teacher लोग का भी है। हिंदुस्तान के लगभग 50 से 60 परसेंट टीचर्स, खास करके जीएस सेक्टर में, अब हम तो जीएसए की बात करेंगे, बाकी को बात हम क्या करेंगे, वो नोट्स देख के पढ़ाते हैं। क्यों? क्योंकि बेचारे लोग का सेरिब्रम क्या है, कमजोर है। और आप लोग का अगर सेरिब्रम कमजोर है तो एग्जाम में भूल जाएंगे, मजबूत रहेगा तो याद रहेगा। अब ये बढ़ता कैसे है, तो इसके दो तीन रास्ते हैं पढ़ने के। पर सबसे पहले चीज़ क्या है, आपको हेडेक नहीं लेना है। आप देखेंगे लड़का सब ना दो चार चीज़ें ही हमेशा सोचते रहता है, लड़की सब भी लड़का सब भी, कि कोनो लड़की के पीछे पटैले रहेगा, उसको सोचेगा ऐसे करेगी वैसे करेगी, चाहे वो सोचेगा ब्याह हो जाता तो कितना अच्छा रहता, हमारी ज़िंदगी दूसरी हो जाती, हम दोनों एक हो जाते, फिर तीन हो जाते हैं। रे पगला कहीं का है, ये प्यार मोहब्बत कुछ नहीं होता है रे। इस प्यार मोहब्बत का मेन कारण है ये हाइपोथैलेमस का, आगे समझाएंगे। तो जिन लोगों के अंदर कुछ खास चीज़ें सोचते रहते हैं, फैमिली को सोचेंगे कि इनको क्या होगा, आप देखिएगा ना आठ दस टॉपिक होगा, आप उसके बारे में सोचते होंगे। लड़की सब भी सोचेगी हमरा खूब अच्छा लड़का मिलता है, ओहो कितना ध्यान रखता, हमारी हाथ में खुदे मेहंदी लगा देता, उठा के चाय ले आके पिलाने देता, पकलोल कहीं कैसा लड़का मिलेगा वहाँ पे। हाँ, ये सब चीज़ जितना सोचेंगे सुनो उनका सेरिब्रम कमजोर होगा और उनकी याददाश्त कमजोर होती जाएगी। तो इसलिए हमेशा दिमाग को एक एक फिक्स एरिया में मत जाने दीजिएगा, उसी को दिन रात सोचते रहता है। आठ दस टॉपिक है, आप उसी को सोचते रहते हैं, तो ये सेरिब्रम कमजोर हो जाएगा। सेरिब्रम को एकदम दिमाग को फ्री रखिए, कुछ नहीं, हमेशा इसको बिजी रखिए, नए नए चीज में बिजी रखिए। ये ना कि अकेले में बैठ के कुछ सोच रहे हैं, कुछ भी नए नए चीज में बिजी रखिए। अब इसमें क्या, कुछ लोग पबजी खेलते हैं या फ्री फायर खेलते हैं, कुछ गेम खेलते रहते हैं, तो उनका दिमाग ये कहीं और लग रहा है, बस सेरिब्रम का दूर एक कम है, ज़्यादा काम मत करो, इसलिए उनका दिमाग कमजोर हो जाता है। तो पूरी मेमोरी पावर किस पे डिपेंड करती है, सेरिब्रम पर। और अगर आपका मेमोरी अच्छा है ना तो आप सवालों को पूछेंगे, क्यों? क्योंकि पिछला चीज याद रहेगा तभी ना अगला चीज को खोजेंगे। तो मेमोरी हिंदी में कहते हैं स्मृति, और जिज्ञासा, जिज्ञासा मतलब ईगरनेस होता है, कुछ सीखने की क्षमता, ये किस पे डिपेंड करती है, सेरिब्रम पर डिपेंड करती है। अगर सेरिब्रम अच्छा है तो आपकी मेमोरी अच्छी है, सेरिब्रम गड़बड़ है तो आपकी मेमोरी गड़बड़ हो जाएगी। देखिए दवा वगैरह इसके लिए नहीं आती है सब, ब्रेन के लिए ज़्यादा दवा वगैरह नहीं आती है। आप एक चीज़ खा सकते हैं, आयुर्वेदिक दवा है जिसका नाम है दिमागीन। ये आयुर्वेदिक दवा है हमदर्द की, टेस्ट भी अच्छा रहता है, च्यवनप्राश की तरह होता है। दिमागीन एक दवा होती है, लिख लेंगे लोग इसको। ये एक चम्मच खाना होता है, ये आयुर्वेदिक है, नुकसान नहीं करता है। एक चम्मच खाइए और ठीक ठाक से रहेंगे, बाल नहीं झड़ने देता है, क्योंकि दिमाग पर टेंशन लेंगे तो ये होगा। ओवरऑल आप देखिए आपकी जिंदगी सफल होगी कि नहीं होगी, ये टोटली डिपेंड करता है सेरिब्रम पर, क्योंकि ये सेरिब्रम जो होता है, ब्रह्म याद रखिए, बेलम नहीं है, ब्रह्म है, ब्रह्म बम है, ऐसे वाला रहा है जो पैरवा नहीं फेंक देता इसे, वही वाला, तो सेरिब्रम है। ये पूरी मेमोरी आपको इसी पर डिपेंड करता है, इसलिए इसको मजबूत रखना चाहिए। आपको बता दिए पचहत्तर टाइप का टेंशन मत लीजिए। जो शादीशुदा है उनकी बीवी उनको कोचले रहती है, वो बेचारा ऑफिस में बैठा रहता है तो पत्नी को सोचता है ससुरी रतिया को कोना से बतिया रही थी रे। अब पत्नी सोचेगी आज के लिए ऑफ़िस से बड़ी लेट आ रहा है, कोना के चक्कर में पड़ल है ये दोनों चक्कर में दोनों ससुर अपना सेरिब्रम चौपट कर लेता है सर, और दोनों बर्बाद हो जाता है सर। इसलिए कोशिश करिएगा कि घर में, दोस्तों में, या पति पत्नी है, या फिर फ्रेंड सर्किल है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, जो भी हैं, हम आपकी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करने वाले कोई नहीं होते हैं, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि अगर कोई आपको टेंशन दे रहा है तो इग्नोर करके हट जाइए। ज़्यादा तू तू मैं मैं कीजिएगा ना तो सेरिब्रम घट जाता है। इसलिए आप देखिएगा जितने लोग आगे गए हैं या जो सक्सेस हो गए हैं, उनके घर में पारिवारिक कलह नहीं होता है, ना दोस्तों से होगा ना उससे होगा, क्योंकि पारिवारिक कलह करेंगे ना दिमाग एक जगह सेचुरेटेड हो जाएगा, जहाँ सेचुरेटेड हुआ उसको खराब होना है। कहते हैं ना ठहरा पानी खराब हो जाता है, तो वही दिमाग को एक जगह कर देंगे तो ठहरा पानी खराब हो जाता है। तो एक इसको लीजिएगा, दूसरा योग वगैरह करते रहिएगा, योगा वगैरह करने से अच्छा होता है शरीर में। तो ये आप समझ में आ गया आप लोग को।